Hello and good morning everyone. मेरा नाम है अजय जागलान। इजी इकोनॉमिक्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी सकुशल होंगे अपने घर पे। और आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें बच्चे। तो बच्चे स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का नेक्स्ट सेशन, session नंबर सेवन, नाम है जिसका writing skills. देखो आप सभी को पता है हम लोग कम्युनिकेशन यूनिट कर रहे हैं और writing skills, देखो राइटिंग एक कम्युनिकेशन का ज़रिया है, ठीक है, रिटन कम्युनिकेशन भी एक ज़रिया है और उसके अंदर रिटन कम्युनिकेशन को करने के लिए, पूरा करने के लिए कुछ स्किल्स की ज़रूरत पड़ती है। उसके बारे में हमारा ये सेशन है, उसको हम लोग आज कवर कर लेते हैं। कहता है a written communication is always put into writing, कि रिटन कम्युनिकेशन को हमेशा लिखित रूप से किया जाता है and generally used when the audience is at distance, और मेनली इसको तब इस्तेमाल किया जाता है जब, अ, सेंडर और रिसीवर के बीच में काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस हो, ठीक है। When a permanency और रिकॉर्ड इज रिक्वायर्ड, कि जब कोई रिकॉर्ड की ज़रूरत हो, ठीक है, कोई सबूत की ज़रूरत हो, तब रिटन कम्युनिकेशन को इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। मतलब किसी केस के अंदर, डिस्प्यूट के अंदर, तो ये जो, अ, रिटन कम्युनिकेशन है तो इसको, इसको मेनली यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। कभी भविष्य में ज़रूरत पड़ जाए कि दिखाओ आप लोगों ने क्या मैसेज सेंड किया था, उस चीज़ के लिए, ठीक है। कहता है it is generally in the form of instruction, instruction की फॉर्म में होता है, ऑर्डर होते हैं। जो रिटन कम्युनिकेशन होता है ना, उसके मैं बता रहा हूँ बच्चे कि वो मेनली किस तरीके से होता है। एक या तो उसके अंदर कोई आदेश होगा, ऑर्डर होंगे, कोई रूल कानून होंगे, रेगुलेशंस होंगे, नीतियाँ होंगी, पॉलिसीज, प्रोसीजर्स होंगे, पोस्टर होंगे, मेमोज होंगे, रिपोर्ट इंफॉर्मेशन बुलेट्स, बुलेटिन्स होंगे। कुछ ऐसी चीज़ें ही हमेशा रिटन मैसेज के अंदर हमें मिलती हैं। कुछ मेरिट्स हैं उसकी जो हमें पढ़नी है यहाँ पर। कहता है रिटन कम्युनिकेशन की कि it reduce the chances of misinterpretation and distortion of information, के रिटन कम्युनिकेशन की हेल्प से जो मैसेज को मिस इंटरप्रेट कर सके। अगर देखो हम लोग जो मैसेज बोल देते हैं, मैंने वर्बली मैसेज आप लोगों को कुछ बोला है, ज़रूरी नहीं सामने वाला उसको समझ सके। एक बार सुन लेगा तो बाद में उसको दोबारा सुनने को नहीं मिलेगा, वो शायद वो पहली बार में गलत समझ जाए, लेकिन रिटन कम्युनिकेशन में ऐसा कुछ नहीं है, वो मैसेज को बार बार पढ़ के मैसेज को सही इंटरप्रेट कर सकता है। सेकंड पॉइंट में कहता है reliable when transmitting lengthy information, कि जब बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन हो तो उसको हम वर्बली तो दे नहीं सकते बच्चे, हमें रिटर्न में देना पड़ेगा, तो भरोसेमंद रहती है उस टाइम पर ये रिटर्न कम्युनिकेशन। थर्ड पॉइंट में कहता है it provide an opportunity to the subordinates to put up their grievances, के जो, अ, लोअर लेवल होता है ना बच्चे, सबॉर्डिनेट्स होते हैं जो मैनेजर लेवल के अंडर में काम करते हैं बंदे, उनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो, होता है रिटर्न कम्युनिकेशन, कि वो लिख के अपनी शिकायतें बता सकते हैं कि सर हमें ये प्रॉब्लम है, हमारी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किया जाए, ता-, ताकि कल को मैनेजर ये ना कह सके कि आपने मुझे प्रॉब्लम तो बताई ही नहीं, क्योंकि जो लिख के कम्युनिकेशन किया गया है ना वो सबूत के तौर पे काम करेगा बच्चे, ठीक है। तो अभी ये इसकी कुछ मेरिट्स थी, अभी मेरिट्स और पढ़ते हैं इसकी हम लोग।
ठीक है बच्चे, ये कुछ मेरिट्स थी हमारे पास रिटन कम्युनिकेशन की। अब है हमारे पास कुछ डिसएडवांटेजेस रिटन कम्युनिकेशन की। कुछ फ़ायदे को ऑब्वियस सी बात है बच्चे, कुछ फ़ायदे होंगे तो कुछ नुकसान भी होंगे। कहता है ये बहुत generally expensive and time consuming process, के जो ये प्रोसेस है ये जनरली एक एक्सपेंसिव और एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, बड़ा टाइम लगता है इस प्रोसेस के अंदर, लिखने वाले प्रोसेस के अंदर। और कहता है such information can be transmitted, it is not certain whether receiver has understood it, कि कई बार ऐसा होता है कि हम इन्फॉर्मेशन भेज तो देते हैं लिख के, पर ज़रूरी नहीं कि सामने वाला उसको समझ पाए। अब वो जिस तरीके से हम समझाना चाहते हैं कि उसी तरीके से उसको वो समझ पाए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में कहता है written materials not only get out of date but may also be leaked before time, कि ज़रूरी नहीं कि रिटन कम्युनिकेशन ऐसा होता है बच्चे कि वो टाइम से बाहर निकल जाए, मतलब कि आउटडेटेड हो जाए, या फिर उसके ये अगर वो रिटन कम्युनिकेशन समय से पहले पूरा कर लिया जाए तो उसके लीक होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और लास्ट पॉइंट में कहता है it sometime need leads to excessive formalities and rigidity in personal relations, कि जो पर्सनल रिलेशन होते हैं ना वहाँ पर काफ़ी फॉर्मल सा हो जाता है रिटन कम्युनिकेशन को करना। ठीक है बच्चे, तो ये था आपका आज का सेशन। और बच्चे इसके कुछ तीन क्वेश्चन है हमारे पास कि एक तो writing skills होती क्या हैं, डिफाइन writing skills, उसके बारे में आपको लिखना है कि writing skills होती क्या है। सेकंड पॉइंट में writing skills का प्रोसेस क्या होता है, कि हम writing skills को लिख मतलब जो प्रोसेस है वो पूरा कैसे करते हैं। याद रखना इस ये वाला आंसर आपको पहले वाले सेशन के अकॉर्डिंग मिल जाएगा। और थर्ड पॉइंट में, थर्ड क्वेश्चन में कहता है define the writing skills merit in communication, कि कम्युनिकेशन के अंदर writing skills की मेरिट क्या है उसके बारे में आपको आपको लिखना है बच्चे। ठीक है, और इसी सेशन के साथ आपकी जो फर्स्ट यूनिट है कम्युनिकेशन प्रोसेस या कम्युनिकेशन वो खत्म होती है बच्चे। ठीक है, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको पूरा सेशन क्लियर हुआ होगा, और फिर भी आपके कोई डाउट या क्वेश्चन या क्वेरी रहती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें बच्चे। ठीक है, वीडियो पर लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। Thanks for listening, have a great day.